ये उन दिनों की बात है जी हाँ, ताने और थपर खाने के बावजूद मैं समीर के कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पाई और फिर आ गई 7 जून 1992 यानि कॉलेज का पहला दिन ताई जी हमने कॉलेज के लिए रेजिस्टर ले लिया ये कॉलेज के लिए नहीं है फिर किस के लिए है ये नियम और काइदे की किताबे हैं इसमें लिखा है कि तुम्हें कॉलेज जाके क्या-क्या नहीं करना है समझी तुम दोनों को तो यही लगता होगा नँ कि ताइजी जब देखो तब बुस्सा करती रहती है दाटती रहती है हाँ ताइजी मेरे मितलब नहीं ताइजी मैं तुम दोनों की दुश्मन नही हूँ तुमारा भला चाहती हूँ इसलिए घड़ी-घड़ी समझाती रहती हूँ. दुनिया और दुनिया वाले बिल्कुल इस मौसम के जैसे होते हैं. खराब, बहुत खराब. क्या? कुछ दिमाग में घुस रहा है? कि बस मुंडी हिला रही हो? जी ताई जी, समझ आ रहा है. नेवा, अच्छी तरह से पढ़ना ये नियम काइदे. वैसे ताई जी, क्या-क्या है जो हम नहीं कर सकते? क्लास छोड़के इधर उधर आवारागर्दी बिल्कुल नहीं करना. जो लड़किया घुटने के उपर इसकर्ट पहिंती हो, उनसे दूरी रहना. अशरत पढ़ाई कर द्यान देना, और किसी चीज़ पर नहीं. किसी को गर का पता और टेलिफोन नंबर भी मत देना. और अकेले फिलम भी देखने मत जाना. हाँ, अगर कभी का बहुत ज़्यादा फिलम देखने का मन होना, तो मुझे साथ लेकर जाना. अभई, ये दियम का बना? वो भगवान जूट ना बुले भाभी जी, बस मन में आया तो कह दिया. अब मन की आवाज तो भगवान की आवाज होती है ना? और एक बात गांट बांद लो. किसी लड़के से बिलकुल बात नहीं करना है. क्या क्या नहीं करना वो तो समझ में आ गया. अब हम क्या कर सकते हैं, वो भी बता देते तो. सारी क्लासेज अटेंड करनी है. एक भी नहीं छोडनी. ओ भई, एक बात और. घर से सीधे कॉलेज जाना है और कॉलेज से सीधे घर आना है. हाँ, और रोज अपना अपना टिफिन साथ लेके जाना. टिफिन? चाची जी, कॉलेज में टिफिन कॉन लेकर जाता है? हम कह रहे हैं, तुम जाओगी. जाओगी ना? जीता है जी. तुम्हें पता है, ये बिस्किट चाय में क्यों गिर गया? आपने टाइम पर नहीं खाया इसलिए. नहीं. इसलिए, क्योंकि ये बिस्किट नाजुक था. कमजोर था. बिल्कुल तुम दोनों की उमर की तरह है. और हम नहीं चाहते कि तुम दोनों इस नाजुक बिस्कुट की तरह इसी चाय में गिर जाओ. क्योंकि अगर ऐसा हुआ, तो हम चाह कर भी तो मैं उस गरम चाय से बाहर नहीं निकाल पाएंगे. कुछ पल्ले पड़ी मेरी बात? जी दय जी. बेला, बारिश की बज़े से लगता है थंड बढ़ने वाली है, एक काज शॉल निकाल देना. उस दिन ऐसा लग रहा था, जैसे हम पे नियम कायदों की नहीं, गोलियों की बोचार हो रही हो. वो भी AK-47 से, जहाँ ताई जी ब्रिगेडियर थी, पापा करनल और प्रीती और मैं दुश्मन देश के निहत्ते सिपाही. देखो बेटा, इस सब हम तुम्हारे बलाई के लिए कह रहे हैं. बाकी तुम खुद समझदार हो, और मुझे पुरा यकीन है, तुम हमेश्य कायात का मौका बिल्कुल नहीं दोगी. चला, जाकी तैयार हो जो फटा फट से, कॉलिज के लिए लेटे हो रहे हो. चाचा चाची ने हमें गले लगाया था, और अब बारी थी अर्जुन भहिया और शेफाली की. नहीं, नहीं, गले लगाने की नहीं, बलके उनकी क्लास लगने की. शेफाली, दर्वाजा खोलो. हाँ, अर्जुन अंदर राजा दर्वाजा खोला है. हाई शिफाली हाई आंसुम क्या हुआ कोई गुजर गया क्या क्या नहीं वह जब कोई गुजर जाता है तो सफेद कपड़ों में इसलिए पुछ रहा हूं अर्जुन यह मेरे काजन की वेडिंग ड्रेस है हमारे यह पेना दूलन वाइड ड्रेस पहनती है अच्छा मुझे लगा तो इसका मतलब तुम भी अपनी शादी में वाइड ड्रेस पहन होगी तुम एक प्रिट वेट करोगे अर्जुन मैं अभी आती हूं खारी हो तुम बैटो ना अरे बैटो दो बैटो बैटो और हाइस क्लोज करके रखना मैं यह आती हूं अरे पर जा कहा रही हो अर्जुन आखे बंद रखना हां हां अब खोलू हां अब अपनी आखे खोलो जी चाहता है उम्र भर के लिए तुझ में ही बस जाओ सिर रखके मैं तेरे सीने पे धड़कनों को सुनता जाओ आशीन, hold my hand कौन हो किया इसवद्ध कौन है अरे मैं हूँ ताई जी ये परले बाबू को ट्यूसन के लिए लाई हूँ ताई जी पूल गए थी अब मैंने तो परले को बढ़ाने के लिए बलाया था तो आप क्या करें तुम जाके किछन में छोपो किछन में कैसे अर्जी पीज आके छोपो किछन में अर्जी जाओ ना तुम जाओ ओ गोड़ अरे सेफाल इस दर्वाजा क्यों नहीं खोल रही है ये क्यों नहीं खोलत रही है ये दर्वाजा क्यों नहीं खोल रही है इस दर्वाजा क्यों नह लेकर आई थी, ओ भई, नहीं फैसन प्रत्योगिता हमें चारी हो, हैं, अच्छी लग रही हो, अब यह दरबची पर खड़े पढ़ाओगी क्या हटो, अब देखो, बैठो यहाँ बैठके, वैसे ट्यूशन ले इतनी देर हो गई है, बैठके पढ़ो ट्यूशन, बैठके प बैठके पढ़ती हो, अब तो पढ़ोगे ना, मम्मी के संग ती उसन पढ़ेगा, बीटा, हो बैठ, किचिन पे कौन है, तुम्हारी मम्मी ओफिस दी गई? अ, ताई जी, यह मेरी बाई है, बाई? आज ही आई है, अच्छा, मतलब नही बाई आई है, हैं? नही बाई आई सिफाली, तु उससे बात करना ना, वो हमारे यह जाडू कपड़ा बरतन का काम करते है, हमारी बाई नही बड़ी परेशानी हो रही है, ताई जी, बेवकुल भेज दूंगी, इसमें काउन सी बड़ी बात है, बस वो मास मची खाती है, बेज दूंगी लेके, राम, राम, रड़े दो, रड़े दो, मैं बेला से कह कर भालूगी, मास बची खाती है, चलो, मैं इसको छोड़के जा रही हूं, तुम तो इसको टूशन पढ़ा लो, बस, वो बात बात में कर लेंगे, ताई जी, आप एकाम करें न, आप पढले को अपने साथ ही लेके जाएए, मैं मैं आती हूं न, ऐसे 10 मिनिट में पढ़ाने, वो क्या है न, शरमीला आज मच्छी बना रही है, पर ले पाबू, चलो, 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 सिफारी दीदी अपने घर आके पढ़ाएंगे, अच्छी बाई नहीं बिली कोई तुम्हें, बेजो क्या, नहीं, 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 स्टोरीज में नया ट्विस्ट इंटर्न्स लाने के लिए, क्याल से खाया, जहीं, वा, चुम्हें, नहीं, बेभ है, थां तुम्हें, नहीं, बेप कराया अधने के समय, नहीं, तुम्हें, जहीं, नहीं, एद। आपते हैं, जून वाई मैंने घर रहा जब हैं, उर था, यहीं, तो prior selberас से ऊहीं, जहाएंसे माएंगे, जुम्हें पाल जे बुल तक कर लग से गना। हुआ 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 है झाल झाल भाया ओटो रिक्षा है पर भाया झाल हुआ यवदा पर भाया यवदा पाया इुआ प्राइब प्राइब। कर दो कर दो कर दो पहली बरखा जैसे मीठी पुरवा जैसे स्पर्श तेरा पाया है हो जब जब तुझे गाया है सोंधी मीठी के जैसे ठंडी छाओ वैसे स्पर्श तेरा पाया है हो जब जब तुझे गाया है लेहरों के जैसे उम्मीदे पल-पल तो मुझ में भरे गम आये तो आखों में जिल में सितारे भरे उम्म खुद को कपिल देर की छटी आउलाज समझता है अकल नहीं अ बहले भर की क्या हुआ भाबेजी बाईसाब से कहा सुनी हो गये क्या जिमाग ख़्राब हो या तेरे बाईसाब सुम्हें यह सब बोलूगी आपने तैसा समझ रखा है क्या तो फिर अब किसे कोस ली थी? अरे वो किरकेज कुमार अरजून को और किसको? क्या हुआ? बीजी, आद है, पहने उसके जनम दिन पर उसको जो पीली बुछ सट दी थी थी ना? बीजी, वो मैं कैसे भूल सकती हूँ, बजार से 1.500 रुपे की लाई थी आप, और घर में आके सब को चार सो बेला, पैसे तो तुझे कुछ भी याद नहीं रहता है, लेकिन ये बाते तो जो भूलती नहीं है, बस बस, ये रामान बाचने की ज़रवत नहीं है, बगवान को घर में आचार सुखाने के क्या जरूवत थी? ओ भई बेला, सची में तु दिमाग से पैदल है, मैं आचार सुखाओंगी क्यों? आचार डाला ही नहीं है, तुझे यादनी आचार तो मैं तेरे घर से लेके जाती हूँ, कहा डाला मैंने? अब कहां खुद कुछ काम करती क्या कहा? बाभी जा पाने पीजिये ना? मैं यह कह रही थी कि घर में देवरानी के रहती हूए अगर जेठानी काम करें तो अच्छा नहीं लगता ना? हाँ? आप यह लिजे पाने पीजे बाभी जी बाभी जी हूँ, देख रही हूँ, बहुत जबान चननने लगी है तेर कि अखकर आपी उधरा धोगे देदेना मुझे धोकर दे देना सारा काम वेला ही करे अरे भाभी जी खुद घुञ estiver थहरूएंगी तो तो वह ... इस ठीक सी ही ना? लो, सारा काम वेला ही हूँ, बताओ, यह देखो यह दोगे देदेना अरे इतनी जल्दे जल्दे में कहा जा रही हो और ये कपड़ों पे क्या लगा है हाँ वो चाची मैं परले को पढ़ा रहे थी भता नहीं कैसे लग गया चाची जी समझ गई थी कि अचार के इन धब्बों के पीछे अरजुन भाया और शिफाली की लव स्टोरी छुपी है ठैंक गॉड उन्होंने ताई जी को कुछ नहीं बताया वरना ताई जी ताई जी अरजुन भाया और शिफाली का ही अचार डाल देती और बेचारों के लव स्टोरी का क्लाइमेक्स हो जाता लेकिन क्लाइमिक्स पर तो मेरी और समीर की लव स्टोरी आ गई थी हम दोनों अपने अपने दिलों में दर्द लिए अलग-अलग कॉलेजिस में जो जा रहे थे रिक्षा लेक्षा पर आपको लोग है तू पंड़त तुझे यही कबड़े में ले थे मुझे सपना थोड़ी ना आया था कि तू भी यही शर्ट पेंट भेंट के आएगा ओहो उपर से बालो का डिजाइन मेरे तरह बनाने की कोशिश की है दोना बैंड वाले लग रहे है जा जा के बदल क्या मैं क्यो कर क्या हूं तू जा पुरा मूड की ऐसी कम तैसी कर रखी तूने सोचा था कॉलिज का पहला देन है हीरो बनके जाएंगे पर तूने दर जीरो लाइग में नहीं छोड़ा मेरे यार वैसे पंडत तुझे क्या लगता है समीर कॉलिज मा आएगा कुछ कह नहीं सकता यार ना चाहते हुए भी उसने कर ही लिया ना नैना से खुद को दूर किसने सोचा था कि समीर दिली से वापिस आ जाएगा लेकिन दोनों अलगला कॉले जाएंगे बता नि उसका मूठीक जाएंगे लड़की खड़ी है ना अलग पर रोग देख क्या रही है किसक न अंदर नहीं नहीं वाँ गिला है आरे यार बारुष को भी आज ही आना था कम से कम रुक तो गई चलिए हाँ यार लेकिन मैने सोचा था ऑलेट के फर्स दिपे में माधुरी दिख्षिट बनके जाओंगी लेकिन यह सब हो गया अधी गिला है अधी उद्धर गिला है यार मत किसक उद्धर जा अधी यार देख पास्मेट की बात है उसको बहुत आराम से काम्या की गाड़ी में ही जाना है गिला मत कर भाया थोड़ा जल्दी ने लीजिए वहां पर भाया वहा ना आगे साइड में रोप देना उन लड़कियों के पास बस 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 उदर किसक ना तेरी गाड़ी का है गाड़ी नहीं चल रही है अरे यार किसक ना थोड़ा सा मैं अंधर ने चारे किला नहीं जानी चाँ जालो भाया ले चलो वीजय एन कॉलेज किसक ना कहां खचकू जागे नहीं एदर चाता गीला है ए खिसक ना हुदर किसक नाने यार बाल गीले है मेरे बाल बनान देहट बालो से तपड मार रही है लिप्स्टिक ये काम्या के स्टाइल है तुम लोग भी लगा लो क्या हुआ तुम लोग इसे मूल अटका के क्यों खड़े हो मेरा मूट बिल्कु ठीक है और अरी क्या बन किया है तुम लोग लगता है तुम लोग कॉलिज में भी न स्कूल उनिफॉर्म शुरू करा कर रहो गया क्यार कम से कम खुछ धंका नहीं तो अलग लग तो पहनते हैँ अब तुम लोग यही बूचना चाहते हो ना कि यही बूचना चाहते हो ना कि यह बात रही तेरी एक गाड़ी मामा जी की है, उन्होंने कह था कि एक कॉलिज का फिर्स जे है तो इस्टाइल के लिए गाड़ी लेकर जाओं अब चलो चलो जल्दी, कल वाली बात के बाद तुनी नहीं नहीं से, चलो जल्दी से ना, हम गाड़ी ना बैठते हैं और फुल स्टाइल में इंट्री मारते हैं. चल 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 दियो, चल दियो. उस दिन में सिर्फ समीज से ही नहीं, बलकि अपने सारे दोस्तों से दूर हो गई थी. कॉलेज का पहला दिन और मैं बिलकुल अकेली. लेकिन क्या इस पहले दिन की शाम भी ऐसी ही उदास थी? उस दिन बहुत कुछ हुआ था. बहुत सारी मस्ती, बहुत सारा मजा और एक छोटा सा चबतकार. यह दिन दूर मसल्रे आप दिन आप यह सारा चानल, धकला चानल, एक बने शो लिंक को करते हैं बार दिन तेकर सक्वादिव में आप कर दो दूरों है. उस दुछ को कर दो सारा दिन दूरम है.